आज इंडियन एक्सप्रेस में एक रिपोर्ट आया है, जिसमें बताया गया है कि MGNREGA scheme यानी Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act के अंदर ऑल ओवर इंडिया में 935 करोड़ का हेराफेरी हुआ है। मिस अप्रोप्रिएटेड यानी हेराफेरी हुआ है। कई राज्यों में इसका प्रूफ तो हो गया है, फिर भी ना उस राज्यों में किसी ऑफिसर के अगेंस्ट एफआईआर है, ना कोई एक्शन लिया जा रहा है। हम इसमें आज देखेंगे कि इसका पीछे का कारण क्या है, इसका हम डिटेल में जानने को कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं वासुदेव साहू, स्वागत करता हूं आपको the world YouTube channel पे। MGNREGA यानी Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act जो 2005 में सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा लाया गया था, जिसका मकसद था रूरल एरिया में लोगों को रोजगार या एम्प्लॉयमेंट देना। बट कुछ लोग इसका गलत फायदा उठा के खुद के लिए ये मनी जनरेटर का रास्ता बना लिया है। हद तो तब हो जाता है जब लाखों करोड़ों रुपया खा के भी इनका ऊपर ना कोई एफआईआर है, ना कोई एक्शन लिया जा रहा है, क्योंकि इनका ऊपर बड़ा ऑफिसर का हाथ है, इसलिए ये लोग खुले आम धांधली करते हैं। Right, social audit on unity SAU जो rural development department RDD के अंदर आता है। रिसेंटली SAU की रिपोर्ट के हिसाब से MGNREGA यानी Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act में पिछले चार साल में 935 करोड़ रुपया की हेराफेरी हुई है। हेराफेरी हुई है अक्रॉस इंडिया में। 935 करोड़ में से 12.5 करोड़ यानी 1.34% रुपीस रिकवरी हुआ है। बाकी का 922.5 करोड़ कहाँ गया कुछ पता ही नहीं है। पता नहीं है कौन लोग खा गया, कुछ सबूत ही नहीं छोड़े हैं। क्या भूत खा गया क्या? ऐसा नहीं है कि ये सर्वे 100 या 200 पंचायत को लेके हुआ है, ये सर्वे दो लाख पैंसठ हजार ग्राम पंचायत को लेके हुआ है। इसमें स्टेट और यूनियन टेरिटरी भी शामिल है। 2017-18 फाइनेंशियल ईयर में central MGNREGA के लिए पचपन हजार छह सौ उनसठ पॉइंट नौ तीन करोड़ रिलीज किया गया था। ये अमाउंट पर ईयर बढ़ के 2020-21 फाइनेंशियल ईयर में एक लाख दस हजार तीन सौ पचपन पॉइंट टू सेवन करोड़ हो गया था।
हर मिस अप्रिसिएशन यानी हर धांधली के, धांधली में कॉमन था रिश्वत देना। यानी कॉन्ट्रैक्टर क्या करते हैं, लोग काम करके वो अपना जो ऑफिसर है उनको पैसा दे देते हैं, रिश्वत दे देते हैं। और हाई रेट से मटेरियल को खरीदना, यानी जो मटेरियल सौ से डेढ़ सौ के बीच मिल रहा है उसको दो सौ या तीन सौ का बिल बना के सरकार को भेज दो, उस हिसाब से वो पैसा, उस हिसाब से, उस हिसाब से वो पैसा मिलते हैं। और जो लोग काम नहीं करते हैं उनका नाम पे बिल आना। वेट वेट वेट, आप मेरे को पूछेंगे जो लोग काम नहीं कर रहे हैं उनका नाम पे कैसे बिल आ गया? देखिए यहाँ पे आता है जॉब कार्ड। जॉब कार्ड आपको पता नहीं है तो जॉब कार्ड अलाउ करता है ट्रांसपेरेंसी, यानी जो लोकल एरिया में काम होता है वहाँ पे क्या होता है कि आज जितना भी काम किए हैं वो लोग उस हिसाब से उस उतना घंटा काम किए हैं या इतना पैसा हुआ है जॉब कार्ड में लिखा जाता है, और जॉब कार्ड के हिसाब से सरकार पैसा देता है डायरेक्ट उसका अकाउंट पे, उन लोगों का अकाउंट पे। जॉब कार्ड इंश्योर करता है ट्रांसपेरेंसी और कहीं फ्रॉड ना हो जाए इसलिए सरकार जॉब कार्ड को इंट्रोड्यूस किए थे। और कई गलत आदमी इसका भी फायदा उठा लेते हैं। क्योंकि मैं, मैं हंड्रेड परसेंट दावे के साथ बोल सकता हूँ, रूरल एरिया में हर एक हजार जॉब कार्ड होल्डर में से दो सौ जॉब कार्ड ऐसे हैं जो सरपंच, कॉन्ट्रैक्टर या जीआरएस के पास मिलेगा। क्योंकि जीआरएस, सरपंच और कॉन्ट्रैक्टर क्या करते हैं, इस 200 जॉब कार्ड के तहत लाखों हजारों रुपया कमाते हैं और ये जो 200 जॉब कार्ड होल्डर को 100, 200 या 1000 तक पैसा दे दे के लाखों का धांधली कर देते हैं। रिसेंटली नागेंद्र नाथ सिन्हा जो यूनियन रूरल डेवलपमेंट सेक्रेटरी है, उन्होंने हर स्टेट की सेक्रेटरी को लेटर लिखा है, पूछा है क्यों स्टेट आरडीडी यानी रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट इतना कम पैसा रिकवर किया है, इसका पीछे का रीजन क्या है? क्योंकि धांधली कितना हुआ है 935 करोड़ और रिकवर कितना हुआ है ना 12.5 करोड़, इतना कम। इस, इसीलिए सरकार जवाब मांगा है स्टेट गवर्नमेंट से। अब देखते हैं कौन सा स्टेट में कितना हेराफेरी या धांधली हुआ है। Tamil Nadu accounted for the highest misappropriation of R S two hundred forty five crore, यानी धांधली के मामले में सबसे ऊपर है तमिलनाडु। तमिलनाडु में 245 करोड़ का हेराफेरी हुआ है, जिनमें से 2.07 करोड़ रिकवर हुआ है, जो कुल अमाउंट का 0.85 परसेंट है, जिसके चलते एक को सस्पेंड जिसके चलते एक को सस्पेंड किया गया है और दो को डिसमिस कर दिया गया है। पर अजीब बात यह है ना, अजीब बात यह है कि ना किसी का ऊपर कोई एफआईआर ही नहीं है। आंध्र आंध्र प्रदेश में टोटल दो सौ उनतालीस पॉइंट थ्री वन करोड़ का मिस अप्रोसिएटेड या धांधली हुआ है, जिनमें से रिकवर कितना हुआ है ना 4.48 करोड़ रिकवर हो गया है। और a total 551 employee have been suspended and 180 employee have been dismissed. Three FIR have been filed. यानी पाँच सौ इक्यावन लोग को सस्पेंड किया गया है एंड 180 एम्प्लॉय को डिसमिस किया गया है एंड थ्री एम्प्लॉय के नाम पे एफआईआर भी फ़ाइल किया गया है। Expert said the real misappropriation could could well be three or four time the identified amount. यानी ये जो अमाउंट है, एक्सपर्ट बोलते हैं कि ये जो अमाउंट है इससे कहीं ना कहीं तीन से और चार गुना अधिक भी होगा अगर इंडिपेंडेंटली जांच होगा। आपको ये लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पे जाइए, वहाँ पे सिंपल सर्च कीजिए वासुदेव साहू अठारह, वहाँ पे आपको ये लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया है। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हाँ द वर्ल्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। रहता हूँ, जय हिंद।